सिंपल जो है यहाँ से डायरेक्ट आ जाएंगे। अभी कुछ ऐसे words भी होते हैं कि जैसे जो long sound के लिए हम यूज़ करते हैं, तो अभी कर लेते हैं long sound. Long sound वाले वर्ड जैसे कि अभी पिछले ही उसमें था सेन शु से, तो ये कैसे लिखा था? सेन सु से, क्या था? ट्रेनिंग। तो यहाँ पे अगर रोमन में कहीं लिखा हो ऐसे तो आपको समझ जाना है कि ये long sound के लिए ऊपर वाला माइनस लगा हुआ है, और इसके बाद शू के बाद सु के बाद क्या लगाना है? ऊ और लगाना है। तो अभी जैसे एक नेक्स्ट वर्ड है जी दो शा, जी दो शा, जी दो शा, जी दो शा, जी दो सा। जी दो सा को कैसे लिखेंगे? सी, जी कैसे बनेगा फ्रेंड्स? सी लिखेंगे, ऊपर मात्रा लगाएंगे, क्या बन गया? सी का जी दो, दो किससे बनता है? तो से। यहाँ लिखो तो, ऊपर दो मात्रा, दो जी दो। अभी ये ऊपर एक माइनस है तो it means यहाँ पे क्या आएगा? ऊ और आएगा, जी दो। और सा कैसे लिखेंगे? पहले लेंगे शी, फिर या, शा, जी दो शा। जी दो शा का मतलब होता है ऑटो मोबाइल। अभी नेक्स्ट वर्ड एक और है ओका सान। ओका सान का मतलब होता है मदर। तो इसमें ए के ऊपर लगा हुआ है, अभी ये थोड़ा सा अलग रहेगा कि ओका सान का, तो आ का साउंड लॉन्ग जा रहा है, तो पहले ओ को लेंगे हम। ओ कौन सा? ये रहा का अभी जो ये long sound ये इस वाला आ वाला है फ्रेंड्स, इसमें आ ही लगेगा। अगर आ का long sound करना है तो उसमें ओ का तो आ ही लगेगा, ओ का सा न, ओ का सान, मदर। नेक्स्ट वर्ड है ओबा चान। ओबा चान क्या होती है? ग्रैंड मदर। तो ओ ले लेंगे यहां से, हा बा कहां से लेंगे? हा ले लिया, हा के ऊपर दो मात्रा बा हो, हा वाली लाइन से ये वाला हा। और अगर एक ही long sound है तो क्या करेंगे? ए लगाएंगे, ओबा चान। चा को कैसे लिखेंगे? ची फिर या, चा न, ओबा चान। ओबा चान का मतलब होता है ग्रैंड मदर। तो ये इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप जब लिखें या फिर पढ़ें लैंग्वेज तो आपको याद रहे। अभी कुछ मैंने बताया कि जैसे अगर ओ के ऊपर लगा, सेंसू के ऊपर, सू के ऊपर लगा था तो हमने long sound के लिए यू लगा दिया था। और जैसे कि अभी एक और वर्ड है ओतो सान, ओतो सान फादर। तो फादर का ओ आ गया तो long sound के लिए ऊ आ गया, सान, ओतो सान। तो ये एक तरह की स्पेलिंग है जो बिल्कुल सिंपल यहाँ से उठ के यहाँ आ जाएगी, सिर्फ साउंड आप लोगों को ध्यान में रहेंगे तो ये स्पेलिंग तो बिल्कुल आसानी रहती है इनकी। जैसे कि हर लैंग्वेज में फ्रेंड्स क्या होता है कि एक्सेप्शंस होते हैं, अपवाद होते हैं कि नहीं उनको रूल के हिसाब से चलना ही नहीं होता कुछ words को। तो उन words के आप थोड़ा सा ध्यान रखें। जैसे कि अभी एक वर्ड है तो, तो जैसे मैंने पहले बताया था कि ये तो है, ओ की long sound आ रही है, तो ओ की long sound के लिए क्या करेंगे, ओ यूज़ करेंगे। लेकिन यहाँ पे एज पर रूल ऐसे होना चाहिए, लेकिन ये कह रहा है कि मैं तो रूल को फॉलो नहीं करूँगा भाई, ये कह रहा है कि मैं तो तो के बाद ओ ही लगाऊंगा ये long sound के लिए। तो ऐसे कुछ words हैं जिनमें लॉन्ग ओ के बाद long sound के लिए ऊ न लग के ओ लगता है। वो बहुत कम वर्ड हैं और आपके सामने भी बहुत कम ही आएंगे, तो ये भी आप थोड़ा ध्यान रखना।
तो ये तो थे long sound वाले। अभी हम वर्ड कर लेते हैं double Sound वाले words. Double sound, double sound का मतलब जैसे कि एक जापानीज में वर्ड है बिक्कुरी। बिक्कुरी का मतलब होता है सरप्राइज। कोई सरप्राइज हो जाता है ना बंदा कि बिक्कुरी शिमाशिता ने, कि मैं सरप्राइज हो गया। तो जैसे कि हिंदी में होता है फ्रेंड्स, प क का पक्का, क च च कच्चा। तो जहाँ पे ये दो दो अल्फ़ाबेट हैं रिपीट हो रहे हैं, यहाँ पे दो अल्फ़ाबेट रिपीट हो रहे हैं, तो ये जो आधा च है और आधा क है वो हम जापानीज में भी लिख सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि जैसे हिंदी में एक वर्ड है जैसे प्यार, हिंदी में ये प आधा आ गया, लेकिन इसके बाद क्या है, या है, तो हम जापानीज में आधा प नहीं लिख सकते। हम आधा अक्षर जापानीज में कब लिख सकते हैं, जब दो अल्फ़ाबेट रिपीट हो रहे हों और एक आधा हो और एक पूरा हो। तो अभी जैसे लिखा है बिक्कुरी, बिक्कुरी कैसे लिखेंगे, बी का यहाँ से है बी, बी कहाँ से लेंगे, हा वाले लाइन से, ही से क्या बन जाएगा, बी बन गया। ये कु ले लेते हैं पहले, चलो कु, और ये है, है गया, हो गया री, तो क्या ये क्या बना, बिकुरी। लिखना क्या है हमें, बिक्कुरी। ये आधा का भी लिखना है तो इसको हम लिखते हैं सु से, लेकिन जो सु होता है वो इनके जितना बड़ा नहीं होता है, वो बहुत छोटा होता है, बिक्कुरी। ठीक है फ्रेंड, समझ में आ गया कि जब भी कोई ऐसे अक्षर रिपीट हो रहा है, जैसे ये अल्फ़ाबेट रिपीट हो रहा है क क र र, तो उससे पहले सु लगा के हम उसको बिक्कुरी लिख सकते हैं। अभी जी जैसे एक और वर्ड है एस ए के ए के, साक्का। साक्का का मतलब होता है राइटर। तो सा हम कहाँ से लेंगे, सा वाले लाइन से सा आ गया, ये का आ गया, और इसका के लिए क्या लेंगे, छोटा त्सु। तो ये क्या बन गया, एस ए के ए के के ए, साक्का। तो ये डबल वर्ड ऐसे आ जाएंगे। समझ में आ रहा होगा दोस्तों जो मैं अभी सिखा रहा हूँ आप लोगों को, वो मेरे को उम्मीद है कि मैं जो सिखा रहा हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा है।
तो अभी Hiragana का चैप्टर हम यहीं क्लोज कर लेते हैं। और फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग थोड़ा मेहनत कीजिए, Hiragana और काताकाना याद कर लीजिए, इनसे कैसे वर्ड बनते हैं वो हम मैंने सिखा दिया है। अभी जो आगे की क्लासेस होंगी वो जैसे अभी वर्ड मीनिंग आ जाएंगे, ग्रामर आ जाएगी, उसके बाद ग्रीटिंग्स आएंगे, grammar, word meanings, greetings, amazing facts of Japan, Japan के कल्चर के बारे में सब जो एक जॉब करने के लिए आप लोगों को चाहिए वो सब मैं मेरे चैनल पे डालूंगा। आप प्लीज़ मेहनत करिए थोड़ा सा और आपको घर बैठे बैठे जापानीज़ आ जाएगी। तो Hiragana का चैप्टर अभी यहाँ पे फिनिश हो गया है। फिर भी कुछ भी आप लोगों को कुछ समझ में ना आ रहा हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझसे पूछ लीजिए। उसके बाद आप मेल वगैरह भी कर सकते हैं, मैं रिप्लाई दूंगा। और अगर फिर भी कुछ ऐसा नहीं है कि नहीं यार अभी तो मेल से भी समझ में नहीं आ रहा, क्लास से भी समझ में नहीं आ रहा, कुछ डाउट है आपको, तो फिर फ्रेंड्स हम कोई ऑनलाइन क्लास भी कर सकते हैं, वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। Thank you.